सभी बच्चों को नमस्कार। बात हो रही थी Limit की, जिसमें कि हम first year mathematics R.D.Sharma को डिस्कस कर रहे थे। Limit की पहली Exercise 29.1 के दो videos, question number 1 to 5 and 6 to 10 और 11 तक हम जो है अपलोड कर चुके हैं। ये थर्टीन्थ क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए Limit का फंडा क्या है ये आपने पढ़ लिया होगा तभी आप पहुंचे होगे कि कैसे Limit लगाई जाती है। तो 13 का फर्स्ट पार्ट कहता है limit x tend to limit x tending to 2 plus x minus three upon x square minus four, x minus three upon x square minus four. देखिए 2 प्लस लिखा हुआ है, 2 प्लस का मतलब right hand limit, right hand limit का मतलब होता है 2 प्लस एच रखेंगे एक्स जगह, एक्स को क्या रखेंगे 2 प्लस एच, और एच टेंडिंग टू 0 होगा तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 2 plus h minus three upon two plus h का होल स्क्वायर माइनस फोर, और Limit क्या लिखेंगे यहाँ पर एच टेंड्स टू 0। यहाँ पर हम लेफ्ट हैंड और राइट हैंड Limit अलग अलग नहीं निकालेंगे क्योंकि हमसे पहले कह दिया गया 2 प्लस यानी कि 2 से आगे, यानी कि आपको राइट साइड से 2 की तरफ अप्रोच करना है, तो एक्स को 2 प्लस एच रखेंगे। एच को तब तक नहीं रखेंगे जब तक नीचे 0 होने का चांसेस न खत्म हो जाए। साफ साफ दिख रहा है कि नीचे 0 हो जाएगा, फिलहाल अभी हम नहीं रखेंगे कुछ। ब्रैकेट खोलते हैं यहाँ पर, limit h tending to 0, ये आएगा h माइनस वन अपान, इसको खोलेंगे क्या आएगा 4 plus h square plus four h minus का फोर, फोर फोर कट जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पर h की वैल्यू रखता हूँ इन्फिनिटी, सॉरी h की वैल्यू रखता हूँ 0, 13 क्वेश्चन है ना, हाँ सही लिख रहा हूँ ना, h को रखा हमने 2 प्लस है ना, 2 प्लस एच माइनस थ्री, यहाँ पर माइनस वन आया ना। अब देखो ध्यान से, अगर मैं h को रखता हूँ 0, 0 रखना हूँ सावधान, तो ऊपर माइनस वन आ जाएगा और नीचे 0 आ जाएगा, माइनस अलग कर दो और वन अपान जीरो इन्फिनिटी हो जाएगा, तो इसकी Limit क्या आ जाएगी माइनस इन्फिनिटी। ठीक, तो this is question number thirteen first part. Second part कह रहा है कि limit x tending to 2 minus ऊपर लिखा है, जब माइनस लगा होता है तो हम क्या निकालते हैं लेफ्ट हैंड Limit, मतलब लेफ्ट साइड से हम उस कर्व की तरफ अप्रोच करते हैं, उस पॉइंट की तरफ अप्रोच करते हैं, कर्व की तरफ नहीं पॉइंट की तरफ अप्रोच करते हैं। तो एक्स को क्या रखेंगे आप 2 minus h minus three upon two minus h का होल स्क्वायर माइनस फोर, और Limit क्या लिखेंगे एच टेंड्स टू 0।
Limit h tending to zero, ये क्या आएगा, minus h minus one upon, ये आएगा, खोलेंगे इसको तो four plus h square minus four h minus four, four four cut गया। देखो एच को जब जीरो करेंगे तो आएगा ऊपर माइनस वन, नीचे आएगा जीरो, ये फिर माइनस इन्फिनिटी आएगा, लेकिन बुक में इसका जो आंसर है वो प्लस इन्फिनिटी लिखा हुआ है, दैट इज रॉन्ग, यानी this will not be plus infinity, this will be minus infinity. फिर भी अगर आपको लग रहा है कि नहीं प्लस इन्फिनिटी होगा तो आप कमेंट में लिख सकते हैं कि उसका रीज़न क्या है। मेरे हिसाब से माइनस इन्फिनिटी इसका आंसर आएगा। ठीक, ये सेकेंड पार्ट हुआ। थर्ड पार्ट कह रहा है limit x tending to zero plus, zero plus का मतलब क्या होता है, जीरो प्लस एच रखना है एक्स की जगह। फंडा आपका क्लियर होना चाहिए, क्यों लिखा जा रहा है, क्या लिखा जा रहा है, इसका वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं कि Limit को किस प्रकार से क्वेश्चन लगाए जाते हैं। तो हमने क्या कहा, यहाँ एक्स को क्या लिखेंगे, जीरो प्लस एच, और Limit क्या लिखेंगे, एच टेंडिंग टू जीरो। अब देखिए नियम तो ये है कि एच को तब तक जीरो नहीं करेंगे जब तक डिनोमिनेटर में एच रहेगा, लेकिन जब डिनोमिनेटर में एच हट ही नहीं रहा है तो अल्टीमेटली आपको जीरो लिखना पड़ेगा। तो ये वन अपान जीरो आ जाएगा, प्लस में आया है तो इसकी वैल्यू प्लस इन्फिनिटी हो जाएगी। तो this is third part. Fourth part देखिए क्या कह रहा है। फोर्थ पार्ट कह रहा है Limit, Limit दी है x tending to minus eight, ऊपर प्लस लिखा है, यानी माइनस एट पॉइंट पे Limit निकालना है और राइट साइड से इस पॉइंट की तरफ अप्रोच करना है कर्व के साथ। Two x upon x plus eight, two x upon x plus eight. क्या नियम है कि x की जगह माइनस एट प्लस एच रखिए तो आएगा टू, एक्स को लिखेंगे माइनस एट प्लस एच और नीचे लिखेंगे माइनस एट प्लस एच और प्लस का एट, और Limit क्या लिखी जाएगी, एच टेंडिंग टू जीरो, है ना। ये minus eight plus eight cut जाएगा, ब्रैकेट को ऊपर खोलेंगे और एच को जीरो लिखेंगे। ये क्वेश्चन नंबर कौन सा है, फोर्थ पार्ट। तो देखो ध्यान से देखिएगा, अगर मैं एच को जीरो करता हूं तो ऊपर आएगा माइनस का सिक्सटीन और नीचे आएगा जीरो, माइनस अलग कर दो और समथिंग अपान जीरो क्या होता है, इनफाइनाइट, तो माइनस इन्फिनिटी इसकी Limit की वैल्यू होगी। This is आपका फोर्थ पार्ट। देखो फिफ्थ पार्ट क्या कह रहा है, फिफ्थ पार्ट कह रहा है कि limit h tending to zero plus x tending to zero plus one upon two upon x power one by five, two upon x power one by five. क्या मतलब हुआ, एक्स की जगह लिखेंगे जीरो प्लस एच, तो ये आएगा one two upon zero plus h की पावर वन बाई फाइव, और Limit क्या लिखेंगे, एच टेंडिंग टू जीरो, क्योंकि और कोई इसमें चारा है नहीं, एच को जीरो करना पड़ेगा और समथिंग अपान जीरो इन्फिनिटी होता है, तो इसका भी आंसर क्या आएगा, infinite. This is fifth question. Fifth सिक्स पार्ट कह रहा है कि limit x tending to pi by two minus, क्या मतलब हुआ, पाई बाई टू पॉइंट पे Limit निकालनी है और लेफ्ट साइड से इस कर्व की तरफ अप्रोच करना है, इस पॉइंट की तरफ अप्रोच करना है। तो क्या तरीका हमने बताया था, एक्स को क्या लिखेंगे, pi by two minus h, और Limit क्या लिखेंगे, एच टेंडिंग टू जीरो। तो एच को जीरो कर दोगे तो टेन नाइन्टी हो जाएगा, और टेन नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है, इनफाइनाइट। तो इसकी Limit क्या आएगी, इन्फिनिटी। सेवेंथ पार्ट देखिए क्या कह रहा है, सेवेंथ कह रहा है आपका limit x tending to, limit x tending to pi by two plus sec x. क्या देखने से लग रहा है कि पाई बाई टू पर आपको राइट हैंड Limit निकालनी है, मतलब एक्स को क्या लिखेंगे, sec pi by two plus h, और Limit क्या लिखेंगे, एच टेंडिंग टू जीरो। तो आप कहेंगे सेक नाइन्टी प्लस थीटा लगा दें, क्या करोगे लगा करके, एच को रख दो जीरो और सेक नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है, कॉस नाइन्टी जीरो, तो सेक नाइन्टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, infinite. This is eighth part. छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, अब हैं तो हैं, लगाए जाएंगे। एट्थ कह रहा है limit x tending to zero minus, limit x tending to zero minus x square minus three x, x square minus three x plus two upon x cube minus two x square, x cube minus two x square. ठीक है, देखो एक्स को जीरो रख करके देखते हैं। देखिए चूंकि जीरो माइनस है, अच्छा फैक्टर अगर कर लें तो टू वन जा टू, इसको फैक्टर करके देखो पहले, अभी Limit मत रखिएगा, इसको लिखा रहने दो। Limit x tending to zero minus, इसको फैक्टर करेंगे तो क्या आएगा, x square minus two x minus x plus two, और नीचे हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर कॉमन लेंगे तो आएगा एक्स माइनस टू, ये आएगा ना Limit. वैसे यहाँ फैक्टर की जरूरत थी नहीं, क्योंकि फैक्टर तब करने की जरूरत होती है तब ऊपर और नीचे जीरो जीरो आ जाता है, लेकिन फिर भी फैक्टर कट रहा है तो काट देते हैं, क्या दिक्कत है। इसको फैक्टराइज करेंगे तो यहाँ एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस टू आएगा, यहाँ माइनस वन कॉमन लेंगे एक्स माइनस टू आएगा, अपान में ये है एक्स स्क्वायर और एक्स माइनस टू, है ना। यहाँ लिखते हैं limit x tending to zero minus, अभी Limit लगा नहीं रहे हैं हम, अभी हम फैक्टराइज कर रहे हैं, x minus one upon x square x minus two, ये कट गया, इसका काम खत्म हो गया। अब जो फंक्शन बचा है इस पर Limit हम डिस्कस करने जा रहे हैं। अब ये जो बचा क्या है, ये बचा है limit x tending to zero minus x minus one upon x square. क्या तरीका होता है, आप एक्स को लिखेंगे जीरो माइनस एच, तो ये हो जाएगा zero minus h minus one upon zero minus h का whole square limit h tending to zero. तो एच को जीरो करेंगे तो माइनस वन अपान जीरो आ जाएगा, यानी माइनस इन्फिनिटी your answer. ठीक है, तो ये आपका थर्टींथ का एट्थ पार्ट हुआ।
ये नाइन्थ पार्ट क्या कर रहा है, limit x tending to minus two plus. Minus two plus का मतलब होता है कि माइनस टू पे आपको राइट हैंड Limit निकालनी है। तो आप x को क्या रखेंगे, माइनस टू प्लस एच, तो आएगा माइनस टू प्लस एच का whole square minus one upon two into minus two plus h plus four, और Limit क्या लिखेंगे, एच टेंडिंग टू ज़ीरो। देखिए अगर एच टेंडिंग टू ज़ीरो आप लिखें, अभी रख तो कोई दिक्कत नहीं है, तो ऊपर आएगा माइनस टू का square plus minus one, sorry, और यहाँ रखोगे क्या आएगा, माइनस का फोर प्लस का फोर, नीचे तो जीरो आ जाना है वैसे भी, तो यानी कि ये ऊपर आएगा four minus one upon zero, यानी कि थ्री अपान जीरो, तो ये प्लस इन्फिनिटी आएगा। ठीक है, अगर यहाँ ऊपर माइनस आ जाता तो आंसर माइनस इन्फिनिटी होता। ये नाइन्थ पार्ट है। टेंथ पार्ट क्या कह रहा है, टेंथ कह रहा है limit x tending to zero minus, limit x tending to zero minus two minus cot x, two minus cot x, two minus cot x, यानी एक्स को क्या लिखेंगे आप, जीरो माइनस एच, तो आएगा आपका two minus cot zero minus h और limit h tending to zero. जब यहाँ जीरो करोगे तो कॉट जीरो इन्फिनिटी हो जाएगा, ठीक है, तो आएगा two minus infinity, two minus infinity, तो अल्टीमेटली ये माइनस इन्फिनिटी आंसर आएगा। ठीक है, आंसर देखिए क्या आ रहा है, टेंथ पार्ट का जो आंसर है वो इसमें प्लस इन्फिनिटी आ रहा है। देखिए प्लस इन्फिनिटी नहीं आएगा क्यों, क्योंकि टू में मैं इन्फिनिटी माइनस कर रहे हो, तो मेरे हिसाब से माइनस आएगा, लेकिन अब आ रहा तो आ रहा है, मेरा माइनस इन्फिनिटी आ रहा है। It is tenth part. देखिए इसको जब लगाएंगे आप one plus cosec x limit x zero minus, क्या तरीका होता है, कॉसेक एक्स रखेंगे जीरो माइनस एच, और जब Limit रखेंगे एच टेंडिंग टू जीरो तो कॉसेक जीरो इन्फिनिटी होता है, तो ये इन्फिनिटी आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये आपका थर्टीन क्वेश्चन है। एक वीडियो में हम एक ही क्वेश्चन अपलोड करेंगे क्योंकि बहुत सारे पार्ट हैं। नेक्स्ट इन द नेक्स्ट वीडियो। नमस्कार।